Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to knowledge and ambition. स्वागत है आपका नॉलेज एंड ambition के इस सेशन में। हम कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश वंडरलैंड एमसीक्यूज की ये सीरीज़, जिसका ये पार्ट 51 है। तो इससे पहले के पार्ट 50 अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप वीडियो सेक्शन में जाके उन्हें देख सकते हो। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो है आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो का पीडीएफ आपको whatsapp group और telegram चैनल से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए पार्ट 50 जो है कंप्लीट हो चुके हैं हिमाचल प्रदेश वंडरलैंड एमसीक्यू के, जिसमें हमने 1000 प्लस जो है क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। तो आप उस सीरीज़ को ज़रूर देखिएगा, playlist सेक्शन आपको कंप्लीट मिल जाएगी हिमाचल प्रदेश वंडरलैंड MCQs COMPLETE_COURSE के नाम से, तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। अ, शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया कि हिमाचल प्रदेश में हिमालय का कितना प्रतिशत हिस्सा जो है केंद्रित है। अब हिमाचल प्रदेश जो है आपका किस पार्ट में आता है, आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए। हिमाचल प्रदेश पश्चिमी हिमालय में आता है और आपको बताना है कि हिमालय का कितना प्रतिशत हिस्सा जो है हिमाचल प्रदेश में केंद्रित है यानी स्थित है। तो option number one ten point fifty four percent, twelve point fifty percent या फिफ्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट या forty four point thirty eight percent. तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर वन यानी टेन पॉइंट फिफ्टी फोर परसेंट, दस पॉइंट चौवन प्रतिशत जो है हिमालय का हिस्सा हिमाचल प्रदेश में केंद्रित है। आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से बेमेल जोड़ा कौन सा है। आपको बताना है, यहाँ पर आपको कुछ जोड़े बताए गए हैं, अ, कुछ धारों के नाम बताए गए हैं और जिला बताया गया है उनका। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से गलत कौन सा है। जखधार हमीरपुर, त्योंधार चंबा, हरिपुरधार सिरमौर या सांझीधार शिमला। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू यानी त्योंधार जो है आपकी चंबा में स्थित नहीं है। ये आपका गलत आंसर, सॉरी राइट आंसर है, क्योंकि ये एक जोड़ा जो है गलत है, त्योंधार चंबा में स्थित नहीं है। बाकी हम बात करें जखधार की, तो जखधार आपका हमीरपुर में स्थित है, याद रखना है आपको। हरिपुर धार जो है आपकी सिरमौर में स्थित है और जो आपकी सांझी धार है वो कहाँ पर है, आपकी शिमला में स्थित है। आपको इन तीनों के बारे में याद रखना है। और इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू है, त्योंधार चंबा में स्थित नहीं है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। पूछा गया कि मंडी जिले में धौलाधार पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। अब धौलाधार पर्वत श्रृंखला का जो मंडी का, मंडी के क्षेत्र में जो धौलाधार पर्वत श्रृंखला का पार्ट आता है, तो बताना है कि सबसे ऊंची चोटी कौन सी है इसकी, चौहार, सोनार, नागरू या देहाई। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी नागरू। जो मंडी जिले की धौलाधार पर्वत श्रृंखला है उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, वो है आपकी नागरू। आपको ये याद रखना है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन नंबर फोर की। पूछा गया है कि बरुआ दर्रा, खामिलोगो दर्रा और बोरसू दर्रा और साथ ही में आपका लमखागा दर्रा। ये दर्रों के नाम आपको यहाँ पर दिए गए हैं। पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश की किस घाटी के दक्षिणी कटक के समपार्श्व में स्थित है। अब अक्सर हमारे HPAS और साथ में बात करें HP_ALLIED या एन टी में, तो अक्सर इसी प्रकार से घुमा फिरा कर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको इनकी वर्डिंग पे ध्यान देना है कि आखिर क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। तो आपको यहाँ पर दर्रों के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि किस घाटी के दक्षिणी कटक यानी दक्षिणी भाग के दक्षिणी किनारे के समपार्श्व में स्थित हैं। बाबा घाटी के, सतलुज घाटी के, हांगरांग घाटी के या बासपा घाटी के। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी बासपा घाटी के। जो आपके यहाँ पर मेनली दर्रे बताए गए हैं, कौन से? बरुआ दर्रा, खामिलोगो दर्रा, बोरसू दर्रा और लमखागा दर्रा। तो ये हिमाचल प्रदेश की बासपा घाटी के दक्षिणी कटक के समपार्श्व में स्थित है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। पूछा गया है कि निम्न में से किस क्षेत्र में सबसे कम वर्षा होती है। यहाँ पर आपको क्षेत्र दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से किस क्षेत्र में जो है कम वर्षा होती है। भीतरी हिमालय में, उत्तर हिमालय में, शिवालिक में या फिर आपका मध्य हिमालय में। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन यानी भीतरी हिमालय में। भीतरी हिमालय में जो है आपकी सबसे कम वर्षा होती है। बाकी हम बात करें उच्चतर हिमालय की, शिवालिक की या मध्य हिमालय की, तो इनमें भीतरी हिमालय जिसे आपका ट्रांस हिमालय भी कहा जाता है, तो इसके मुकाबले अधिक वर्षा होती है इन तीनों क्षेत्रों में। और आपको याद रखना है भीतरी हिमालय यानी ट्रांस हिमालय में जो है सबसे कम वर्षा होती है इन और क्षेत्रों के मुकाबले, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया है कि भारत की सबसे छोटी आर्द्र भूमि कौन सी है। अब भारत की आर्द्र भूमियों की बात करें तो आपको बताना है कि सबसे छोटी आर्द्र भूमि कौन सी है। भोज आर्द्र भूमि, रेणुका आर्द्र भूमि, भीतरकनिका मैंग्रोव या चंद्रताल आर्द्र भूमि। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू, रेणुका आर्द्र भूमि। रेणुका आर्द्र भूमि आपकी हिमाचल प्रदेश में पड़ती है और ये भारत की सबसे छोटी आर्द्र भूमि है। अब बात करें आर्द्र भूमियों की, तो ये जो आपकी रेणुका आर्द्र भूमि है आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश में स्थित अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि है। और हिमाचल प्रदेश में कुल तीन आर्द्र भूमियाँ हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय महत्व की हैं। वो कौन कौन सी है? पहली आपकी चंद्रताल आर्द्र भूमि, दूसरी आपकी पौंग डैम झील आर्द्र भूमि और साथ ही में तीसरी आपकी आती है रेणुका आर्द्र भूमि। तो आपको याद रखना है ये तीन आर्द्र भूमियाँ जो है अंतर्राष्ट्रीय महत्व की हैं। और इससे के अलावा बात करें तो हिमाचल प्रदेश में कुल बानवे आर्द्र भूमियाँ हैं जो भौगोलिक क्षेत्र का एक प्रतिशत हिस्सा है। तो आपको ये भी फैक्ट्स इसके बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर पूछा गया कि रेणुका को किस वर्ष तर भूमि के रूप में राष्ट्रीय स्तर पर चयन चयनित किया गया था। अब राष्ट्रीय स्तर पर जो है रेणुका आर्द्र भूमि को जो है सॉरी रेणुका को जो है तर भूमि के रूप में राष्ट्रीय स्तर पर चयनित किया गया था 2002 में, 2004 में, 2005 में या 2006 में। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी 2005 में। जो आपकी रेणुका है इसे तरभूमि के रूप में राष्ट्रीय स्तर पर जो है 2005 में चयनित किया गया था, तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर एट, पूछा गया है कि उन्नीस सौ नब्बे सॉरी उन्नीस सौ अस्सी में जर्मनी में जर्मनी की सहायता से धौलाधार कृषि वानिकी परियोजना हिमाचल में शुरू की गई, ये किस वर्ष पूर्ण हुई थी? अब आपको सबसे पहले तो पता होना चाहिए 1980 में जो है जर्मनी की सहायता से धौलाधार कृषि वानिकी परियोजना, परियोजना का नाम आपको याद रखना है, धौलाधार कृषि वानिकी परियोजना हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई थी जर्मनी की सहायता से 1980 में। आपको बताना है कि ये योजना जो है किस वर्ष पूरी हुई थी, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ अट्ठासी में या उन्नीस सौ आपके नवासी में। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर, 1989 में जो है इसका कार्य पूर्ण हुआ था, यानी ये पूर्ण हो गई थी योजना। 1980 में जर्मनी की सहायता से धौलाधार कृषि वानिकी परियोजना हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई थी और ये 1989 में पूर्ण हो गई थी। तो आपको ये याद रखना है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। पूछा गया कि हिमाचल की वनस्पतियों में टेरिडोफाइट्स यानी फर्न की कितनी प्रजातियां मौजूद हैं। अब हिमाचल प्रदेश में बात करें तो प्रजातियों की कुल संख्या कितनी है आपकी, कुल ओवरऑल बात करें तो हिमाचल प्रदेश में बत्तीस सौ छप्पन इन तीन हज़ार दो सौ छप्पन प्रजातियां पाई जाती हैं। इनमें से जो आपकी टेरिडोफाइट्स हैं यानी फर्न है, इसकी कितनी प्रजातियां मौजूद है, एक सौ चौबीस, ये तीन हज़ार एक सौ बीस, बारह या बत्तीस सौ छप्पन। तो बत्तीस सौ छप्पन तो आपकी कुल प्रजातियां हिमाचल प्रदेश में वनस्पतियों की पाई जाती हैं। और साथ ही में बात करें आपका इकतीस सौ बीस जो है आपकी एंजियोफर्म्स, एंजियोस्पर्म सॉरी एंजियोस्पर्म्स की प्रजातियां पाई जाती है इकतीस सौ बीस। तो यहाँ पर हम पूछ रहे हैं कि टेरिडोफाइट्स यानी फर्न की कितनी प्रजातियां मौजूद है हिमाचल प्रदेश में, तो ये टेरिडोफाइट्स की कुल 124 प्रजातियां हिमाचल प्रदेश में मौजूद है। आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर वन राइट है। 124 जो है कुल प्रजातियां टेरिडोफाइट्स यानी फर्न की पाई जाती है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, पूछा गया कि इंद्रकला इंद्रकिला राष्ट्रीय पार्क का कुल क्षेत्रफल कितना है। अब इंद्रकिला राष्ट्रीय पार्क का आपको कुल क्षेत्रफल बताना है कि इसका कुल क्षेत्रफल कितना है, 710 वर्ग किलोमीटर, 104 वर्ग किलोमीटर, सत्ताईस पॉइंट पॉइंट अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर या छः सौ पचहत्तर पॉइंट सॉरी छः सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो जो आपका इंद्रकिला राष्ट्रीय पार्क है इसका कुल क्षेत्रफल आपका कितना है, 104 वर्ग किलोमीटर है, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। 104 वर्ग किलोमीटर इंद्रकिला राष्ट्रीय पार्क का जो है कुल क्षेत्रफल है। अब इंद्रकिला राष्ट्रीय पार्क की बात की जा रही है तो इसकी स्थापना जो है 2010 में की गई थी, 2010 में इसकी स्थापना की गई थी और सॉरी राष्ट्रीय पार्क के रूप में इस, इसकी स्थापना की गई थी इंद्रकीला राष्ट्रीय पार्क की 2010 में। तो आपको याद रखना है ये सात जो आपका ये 104 वर्ग किलोमीटर है और ये कुल्लू जिले में स्थित है। आपको ये भी याद रखना है ये किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो आपको इसके बारे में सभी ये डिटेल्स याद रखनी है। 2010 में इसे राष्ट्रीय स्तर पर जो है राष्ट्रीय पार्क बनाया गया था। 104 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। पूछा गया है कि गिरी नदी निम्न में से किस स्थान से होकर गुजरती है। आपको यहाँ पर स्थानों के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस स्थानों में से किस स्थान से होकर गुजरती है। नाहन से, चंबा से, रेणुका से या पोंटा से। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी रेणुका से। बाकी आपकी जो नाहन, चंबा और पोंटा से होकर ये नहीं गुजरती है गिरी नदी, तो आपको याद रखना है ये आपकी रेणुका से होकर गुजरती है। रेणुका स्थान, रेणुका नामक स्थान से होकर गुजरती है। नाहन, चंबा और पोंटा से ये नहीं गुजरती है। तो जो आपकी गिरी नदी है आपको पता होना चाहिए गिरी, टोंस और पब्बर जो है आपकी यमुना नदी की सहायक नदियां हैं, तो ये रेणुका से होकर गुजरती है, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पूछा गया कि निम्न में से कौन सी सतलुज की सहायक नदी है। अब यहाँ पर आपको नदियाँ बताई गई, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी जो है सतलुज की सहायक नदी है। हाला नदी, बिनवा नदी, बाटा नदी या नोगली नदी। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर, ये जो नोगली नदी यहाँ पर बताया गया है ये नोगली नदी आपकी सतलुज नदी की सहायक नदी है। बाकी हम बात करें बाटा नदी की, बिनवा नदी की या हाला नदी की, तो ये तीनों आपकी सतलुज की सहायक नदियाँ नहीं है। बाकी आपकी जो बिनवा नदी है वो किसकी सहायक नदी है? बिनवा आपकी ब्यास नदी की सहायक नदी है। और साथ ही हम बात करें हम बाटा नदी की, तो बाटा आपकी गिरी, बाटा और पब्बर, गिरी, बाटा, पब्बर और टोंस जो है यमुना नदी की सहायक नदी है। तो आपको ये सभी डिटेल्स इसके बारे में भी याद रखनी है। सतलुज नदी की सहायक नदी कौन सी है यहाँ पर? नोगली। नोगली नदी को याद रखना है, सतलुज की सहायक नदी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पूछा गया कि स्पीति, रोपा और गंभर किसकी सहायक नदी है? अब स्पीति, रोपा और गंभर जो नदियां हैं आपकी किसकी सहायक नदी है? सतलुज की, ब्यास की, यमुना की या चिनाब की? तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर वन यानी सतलुज नदी की। सॉरी ऑप्शन नंबर वन ही, हाँ option number one, option number one इसका सही आंसर है सतलुज नदी की। स्पीति, रोपा और गंभर जो है सतलुज नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पूछा गया कि भाखड़ा बांध का निर्माण कार्य कब प्रारंभ हुआ था? उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ छप्पन में या उन्नीस सौ इक्यावन में? तो जो आपका भाखड़ा बांध है इसका निर्माण कार्य कब प्रारंभ हुआ था? तो ये प्रारंभ हुआ था आपका 1948 में। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। आपको याद रखना है भाखड़ा बांध का निर्माण कार्य जो है 1948 में प्रारंभ हुआ था।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पूछा गया कि फोजल सरवरी और हंसा जलधाराएँ किस नदी की सहायक है? इनके नाम आपको ध्यान में रखने हैं, फोजल सरवरी और हंसा जलधाराएँ जो है वो किस नदी की सहायक हैं? चिनाब की, रावी की, ब्यास की या सतलुज की? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी जो आपकी फोजल सरवरी है और हंसा जलधाराएँ हैं, ये फोजल सरवरी और हंसा जलधाराएँ किसकी सहायक नदियाँ हैं? ये ब्यास नदी की सहायक नदियाँ हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पूछा गया कि सोलन जिले में स्थित किस घाटी को औद्योगिक घाटी कहा जाता है? यहाँ पर जो घाटियाँ स्थित हैं इनमें से आपको बताना है कि सोलन जिले की कौन सी घाटी में जो है आपका कौन सी घाटी को औद्योगिक घाटी कहा जाता है? कुनिहार घाटी को, चौंतरा घाटी को, सतलुज घाटी को या सरसा घाटी को? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी सरसा घाटी को। सरसा घाटी को जो है आपका औद्योगिक घाटी कहा जाता है और ये कहाँ पर पड़ती है? आपकी सोलन डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। आपको याद रखना है सरसा घाटी सोलन जिले में पड़ती है और इसे जो है औद्योगिक घाटी भी कहा जाता है। अब इस घाटी की हम बात करें तो इसके प्रमुख शहर कौन-कौन से हैं? डगशाई, कसौली, सनावर, हरिपुर, रामशहर। बाकी आपके जो औद्योगिक शहर इस घाटी में पड़ते हैं आपके परवाणु, बद्दी, बरोटीवाला, नालागढ़, इसके मुख्य जो है औद्योगिक शहर हैं। आपको याद रखना है सोलन जिले में स्थित है आपकी ये औद्योगिक घाटी सरसा घाटी। यहाँ पर बात करें आपकी चौंतरा घाटी की, तो चौंतरा घाटी आपकी कहाँ पर पड़ती है? ये जो चौंतरा घाटी है ये पड़ती है आपकी मंडी जिले में। मंडी जिले की जोगिंद्र नगर में ये घाटी स्थित है। और बात करें आपकी कुनिहार घाटी की, तो कुनिहार घाटी आपकी सोलन में ही पड़ती है। और सतलुज घाटी, तो सतलुज घाटी आपकी किन्नौर के शिपकी से लेकर बिलासपुर तक फैली हुई है। और जो आपकी सरसा घाटी, तो हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया, सरसा घाटी जो है आपकी पड़ती है सोलन डिस्ट्रिक्ट में और जो है औद्योगिक घाटी भी इसे कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन सेवनटीन की। तो पूछा गया है कि निम्न में से किस घाटी के बाईं और क्योंथली और दाईं और बघाटी बोली बोली जाती है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, आने वाले एग्जाम का पार्ट ज़रूर बनेगा, काफ़ी बार एग्जाम में देखने को भी मिला है। निम्न में से किस घाटी के बाईं और क्योंथली और दाईं और बघाटी बोली बोली जाती है? अश्वनी घाटी में, जासवा घाटी में, सांगला घाटी में या बल घाटी में? तो आपको उस घाटी का नाम बताना है जिसके बाईं और क्योंथली और दाईं और बघाटी बोली जा, बोली जाती है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी अश्वनी घाटी में। अश्वनी घाटी की में जो है दाईं और सॉरी बाईं और क्योंथली और दाईं और बघाटी बोली बोली जाती है, आपको ये याद रखना है। और इस घाटी के जो प्रमुख शहर है वो भी आपको याद रखने हैं। जो अश्वनी घाटी के प्रमुख शहर है आपके शिमला है, साथ ही में आपका चा, चायल है, और बात करें कंडा घाट है और सोलन तथा धर्मपुर भी है। तो ये सभी आस अश्वनी घाटी में आपके पड़ते हैं। तो आपको ये याद रखना है। बात करें आपके जसवां घाटी की, तो जो आपका जसवां घाटी है ये ऊना जिले में स्थित है और इसे स्वां घाटी भी कहा जाता है। सांगला घाटी, सांगला घाटी आप फैमिलियर होंगे इसके बारे में। सांगला घाटी का दूसरा नाम बास्पा घाटी है और ये आपकी किन्नौर जिले में पड़ती है। और सांगला घाटी का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका सबसे अंतिम और ऊंचा गांव कौन सा है? छितकुल है। छितकुल है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 18, पूछा गया कि किस जिले के जनघनत्व में 2001 से लेकर 2011 तक कोई बदलाव नहीं आया। तो आपको बताना है वो जिला जिसके जनघनत्व में 2001 से लेकर 2011 तक कोई बदलाव नहीं आया। शिमला में, लाहौल स्पीति में, हमीरपुर में या कुल्लू में। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी लाहौल स्पीति में। लाहौल स्पीति के जनघनत्व में जो है 2001 से लेकर 2011 की जनगणना में कोई बदलाव नहीं आया। अब नेक्स्ट टाइम हम देखेंगे कि कौन किस प्रकार से बदलाव आते हैं 2021 की जनगणना में, जो कि आपकी नेक्स्ट ईयर आने वाली है। तो उसमें सभी डाटा ये रिपीटेड होंगे, तो उन्हें जब हम आपकी ये जनगणना आएगी तो हम उन्हें अच्छे से ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। सब फिलहाल आपको याद रखना है 2001 से लेकर 2011 तक जो है लाहौल स्पीति के जनघनत्व में कोई बदलाव नहीं आया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, पूछा गया है कि जुब्बल में, जुब्बल के बरार तथा रोहड़ू तहसील में मुख्य रूप से कौन सी बोली प्रचलित है? जुब्बल के बरार और रोहड़ू तहसील के, रोहड़ू तहसील में जो है मुख्य रूप से कौन सी बोली प्रचलित है? क्योंतली, कोची, बरारी या उपरोक्त सभी। तो जुब्बल और आपका रोहड़ू जो है ये आपका शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो आपको बताना है जुब्बल के बरार और रोहड़ू तहसील में मुख्य रूप से कौन सी बोली प्रचलित है। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी बरारी बोली। जो आपकी बरारी बोली है ये प्रचलित है जुब्बल के बरार और रोहड़ू तहसील में मुख्य रूप से प्रचलित है, तो आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। पूछा गया है कि भोजकी अभिधान से निम्न में से कौन जाने जाते हैं। इस क्वेश्चन को हम प्रीवियस अपनी वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप ध्यान से वीडियोस को देखते हो तो आपको इसका, इसका आंसर ज़रूर पता होगा। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपको पूछा गया कि भोजकी अभिधान निम्न में से, भोजकी अभिधान से निम्न में से कौन जाने जाते हैं? ज्वालाजी और नैना देवी मंदिरों के पुजारी, कटोच राजवंश के राज पारिवारिक परिवार पुजारी, विवाह समारोह के कविता पार्टी या ठाकुरों से भूमिदान प्राप्त ब्राह्मण। तो आप इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था, राधा अष्टमी मेला किस स्थान पर लगता है? तो राधा अष्टमी मेला मेनली चंबा डिस्ट्रिक्ट में लगता है और ये किस स्थान पर लगता है? मणिमहेश में लगता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। तो आपको याद रखना है राधा अष्टमी का मेला जो है मणिमहेश में लगता है। तो ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको ये क्वेश्चंस आपके लिए बेनिफिशियल होंगे। अब अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। और जुड़े रहिए डेली बेसिस पर नॉलेज the ambition पर। Thanks for watching, best of luck for your bright future.